सुप्रीम कोट द्वारा मोधी उपनाम टिपणी मानहानी मामले में राहूल गांधी की सजा पर रोक लगाने पर मुख्यमत्य भुपेश बगेल ने बड़ा बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट का फैसला लोक तंत्र की जीत है और इसके साथ राहूल ये सुप्रीम कोट की फैसला लोक तंत्र की जीत है यह फैसला उन्सड़ियत्तों की हार है जो उन्हें लोक सबसे से बाहर करने का किया था संसड से दूर रखना चाहते थे क्योंकि सवाल पोच्टे थे इससे सत्ता में बैटे वी लोग परसान हो जाते थे एक बार फिर रहूल जी संसड में होंगे और फिर उस सवाल पोच्छेंगे जो लोक तंत्र के लिए बहुत ही जरूरी है तो सुप्रेम कोट का फैसला उसक ना थी रहूल जी को बढ़ाई कि वो माफी नहीं मागे लड़ते रहे और जीत हुई तत्काल होना चाहिए जिस प्रकार से उसे बर्खास्तकी के लिए तावर तोर करवाई की गई थी उसी प्रकार से उस तत्काल जब सुप्रेम कोट का फैसला आ गया तो उसे तत्काल उस और वो कहते हैं कि सत्के लिए वो किसी हद तक के जाके लड़ाई लाज सकते हैं उन्होंने सिद्ग कर दिया कि वो माफी नहीं मांगेंगे इस बात पर वो अडिक रहे हैं सुप्रेम कोट की फैसला लोग तंत्र की जीत है यह फैसला उन सड़यत्रों की हार है जो उन्हें लोग सबसी से बाहर करने का किया था संसर से दूर रखना चाहते थे क्योंकि उस सवाल पूछते थे इससे सत्ता में बैटे वी लोग परसान हो जाते थे एक बार फिर रहुल जी संसर में होंगे और फिर वो सवाल पूछेंगे जो लोग तंत्र के लिए बहुत ही जरूरी ह है तो सुप्रेम कोर्ड का फैसला उसका हम सब स्वागत करते हैं और साथ ही राहो जी को बढ़ाई कि वो माफी नहीं मांगे लड़ते रहे और जीत हुई